भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन इसमें महिलाओं की नुमाइंदगी काफी कम है। पड़ोसी सार्क देशों के साथ ही अगर तुलना करें तो पता चलेगा कि जहां अफगानिस्तान की संसद में सत्ताईस दशमलव तीन शून्य फीसदी महिलाएं हैं, पाकिस्तान की संसद में बीस दशमलव दो शून्य फीसदी महिला सांसद हैं, नेपाल में बत्तीस दशमलव सात शून्य फीसदी हैं, भूटान में चौदह दशमलव नौ शून्य फीसदी हैं, बांग्लादेश में बीस दशमलव छह शून्य फीसदी सांसद महिलाएं हैं। सिर्फ श्रीलंका और मालदीव की संसद में महिलाओं का प्रतिनिधित्व भारत से कम है। चलिए, कहीं तो कम है हमसे, मगर एक चीज अच्छी है भारत में, महिलाओं को देवी की तरह पूजा जाता है। ये नेता लोग अपने भाषणों में बोलते हैं भारत वो देश है जहां महिलाओं को देवी की तरह पूजा जाता है। संसद उनके लिए मंदिर है, लेकिन उधर पुरुष देवता ही ज्यादा दिखते हैं, स्त्री देवियां नहीं दिखती हैं। पिछले लोकसभा में हर दस पुरुष सांसदों में सिर्फ एक महिला सांसद थी। तब लोकसभा में महिला सांसदों की संख्या महज ग्यारह फीसदी थी। यह हाल सत्रहवीं लोकसभा में भी बदलने नहीं जा रहा। टीवी की बहसों में अक्सर दिखने वाली बीजेपी की प्रवक्ता शाइना एनसी ने ऐन चुनाव के वक्त यह मुद्दा उठाया है। अपनी नाराजगी जाहिर करते हुए एक ट्वीट में कहा कि सभी राजनीतिक पार्टियों को जागने की जरूरत है। महिलाएं कुल मतदाताओं का पचास फीसदी हैं। ये जानकर दुखी और हैरान हूं कि ममता बनर्जी, जिन्होंने महिला उम्मीदवारों को इकतालीस फीसदी सीटें दी, नवीन पटनायक जिन्होंने महिला उम्मीदवारों को तैंतीस फीसदी सीटें दी हैं, उनके अलावा बाकी सभी पार्टियों ने हमारे मुद्दे पर सिर्फ जुबानी जमा खर्च किया है। क्षमता को मौका मौके चाहिए, प्रतिभा को सामने लाने की जरूरत होती है। सभी पार्टियों के नेतृत्व को, महिला नेताओं को अपनी चुनावी योग्यता साबित करने का मौका देना चाहिए। शाम होते होते शाइना एनसी ने इस पर एक बयान भी दिया। केवल वोट, रैली में आगे बिठाना यहीं तक सीमित है। बीजेपी ने अब तक जितने टिकट बांटे तीन सौ चौहत्तर, सिर्फ पैंतालीस टिकट महिलाओं को दिए हैं, यानी बारह फीसदी। कांग्रेस ने तीन सौ चौवालीस टिकटों में से सिर्फ सैंतालीस महिलाओं को टिकट दिया है, यानी तेरह दशमलव सात फीसदी। मगर घोषणा पत्र में वो तैंतीस फीसदी आरक्षण की बात कर रहे हैं। तृणमूल ने तो पहले ही दे देते उम्मीदवारों को। तृणमूल ने बयालीस में से सत्रह टिकट महिलाओं को दिए हैं, जो चालीस दशमलव पांच फीसदी है। बीजेडी ने उन्नीस में से सात टिकट महिलाओं को दिए हैं, जो छत्तीस दशमलव आठ फीसदी है। बाकी सभी बड़े दलों ने महिलाओं की दावेदारी को सिरे से नजरअंदाज किया है। जो पार्टियां टिकट देने में महिलाओं के साथ इतना भेदभाव कर रही हैं, वो सत्रहवीं लोकसभा में भी में महिलाओं को विधायिका में तैंतीस फीसदी आरक्षण का बिल क्या पास होने देंगी? महिला आरक्षण बिल सबसे पहले 12 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे को देवेगौड़ा सरकार के दौर में लोकसभा में एंट्री लेता है। इसके बाद निन्यानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन में तीन बार लोकसभा में पेश हुआ। हर बार कार्यकाल खत्म होते ही बिल की मियाद खत्म।
फरवरी 2010 में मनमोहन सरकार के दूसरे दौर में इसे 108वें संविधान संशोधन बिल के तौर पर पेश किया जाता है। ये तब राज्यसभा में पास हो गया, लेकिन अभी तक लोकसभा में पास होने का इंतजार ही कर रहा है। जाहिर है राजनीतिक दलों का ध्यान इस सवाल पे नहीं है, वो चाहते नहीं, मगर महिला संगठनों का ध्यान तो है। वो कैसे अपनी समस्या और अपने मुद्दों से मुंह मोड़ सकती हैं। 4 अप्रैल को देश भर में महिला संगठनों का मार्च हुआ है। दिल्ली में भी मंडी हाउस से लेकर Jantar Mantar तक एक मार्च हुआ, जिसमें अलग-अलग वर्गों और संगठनों की महिलाएं अपने अधिकारों को लेकर सड़कों पर उतरी। शिक्षा, स्वास्थ्य, जिन पर बात नहीं होनी, अब राष्ट्रवाद पर बात होगी तो शिक्षा स्वास्थ्य पर कौन करेगा? महिला सुरक्षा, शराबबंदी, दलित आदिवासी और अनुसूचित जाति आदिवासी, दलित आदिवासी और अल्पसंख्यक महिलाओं के अधिकारों से जुड़ी मांगे मुख्य।